नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे भूगोल का पार्ट टू। एक पार्ट में इसका डिस्कस कर चुका हूं, अगर किसी ने वो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके भी उसको देख सकते हैं। तो आज हो गए कुल प्रश्न तीस। अगर किसी भी पर्सन को इस वीडियो का ऑनलाइन टेस्ट देना होगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके भी इस ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं आने वाले TGT commission, LT commission and Shastri commission और हिमाचल के जितने भी एग्जाम होंगे उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन। सूर्य की सतह पर कुछ काली रेखाएं दिखाई पड़ती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो ऑप्शन को भी ध्यान से देखें, क्वेश्चन को भी ध्यान से देखें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सूर्य की सतह पर कुछ काली रेखाएं दिखाई पड़ती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है फ्रॉनहोफर रेखाएं। कौन सी रेखाओं को जो सूर्य की सतह पर काली रेखाएं पड़ती है उन्हें कहते हैं फ्रॉनहोफर रेखाएं। तो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। सूर्य के बाहरी सतह का तापमान कितना डिग्री सेल्सियस है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं। सूर्य के बाहरी सतह का तापमान कितना डिग्री सेल्सियस है? तो बहुत ही क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आने वाले एग्जाम के लिए। वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सूर्य के बाहरी सतह का तापमान कितना डिग्री सेल्सियस है? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो इसका होगा 6000 डिग्री जो सेल्सियस है वो सूर्य के जो बाहरी सतह है उसका तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। सूर्य की दीप्तिमान सतह को डैश कहते हैं। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, जल्दी से आपको इसका राइट आंसर बताना है। सूर्य की दीप्तिमान सतह को डैश कहते हैं। तो अगर आप जियोग्राफी को अच्छे ढंग से पढ़ रहे होंगे, आने वाले एग्जाम के लिए अच्छे ढंग से तैयारी कर रहे होंगे, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा जो प्रकाश मंडल है वो जो सूर्य की दीप्तिमान सतह को कहते हैं प्रकाश मंडल। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को क्या कहते हैं? जब सूर्य ग्रहण लगता है तो जो उसका एक छोटा सा भाग दिखाई देता है उसे क्या कहते हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, आगे और भी अच्छे क्वेश्चन आने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, स्किप ना करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा सूर्य किरीट। जो जब सूर्य ग्रहण लगता है जो सूर्य एक छोटा सा भाग दिखाई देता है उसे क्या कहते हैं? सूर्य किरीट। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन।
सूर्य का व्यास कितना है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सूर्य का व्यास कितना है? कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो सूर्य का व्यास है वो कितना है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो उसका है तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर। जो सूर्य का व्यास है वो कितना है? तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर। तो इसको भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा बौना ग्रह है? कई बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है और हम ग्रुप के माध्यम से भी इसको डिस्कस कर चुके हैं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, इनमें से कौन सा बौना ग्रह है? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। इन इनमें से कौन सा बौना ग्रह है? तो इसका राइट आंसर होगा प्लूटो। अगर बौने ग्रह की बात करें तो कुल कितने ग्रह हैं? तीन बौने ग्रह हैं। कौन कौन से? एक प्लूटो, इसको भी आप याद रखें, प्लूटो, चेरोन और थर्ड आता आपका सेरस। तो याद रखें, अगर बौने ग्रह की बात करें तो कुल तीन है, प्लूटो, चेरोन, सेरस। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना है, सोच समझ के इसका राइट आंसर बताना है। ऐसे कौन से पांच ग्रह हैं जिन्हें हम नंगी आंखों से भी देख सकते हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। इनमें से कौन से ऐसे पांच ग्रह हैं जिन्हें हम नंगी आंखों से भी देख सकते हैं? तो इसका होगा मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि। आप इसो इसे सीक्वेंस वाइज में याद रखिए, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि। तो कौन से पांच ग्रह हैं? मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से ऐसे दो कौन से ग्रह हैं जो पूर्व से पश्चिम दिशा में भ्रमण करते हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। ऐसे कौन से दो ग्रह हैं जो पूर्व से पश्चिम की दिशा में सूर्य के चारों ओर भ्रमण करते हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा जो शुक्र और अरुण है ना, वो सूर्य के चारों ओर पूर्व दिशा से पश्चिम दिशा में भ्रमण करते हैं। बाकी जितने भी ग्रह हैं वो पश्चिम से पूर्व दिशा में भ्रमण करते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। कंजूसी ना करें, लाइक करने में कोई कंजूसी ना करें। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो इसकी है आठ ग्रह। कितने ग्रह हैं सौर मंडल में? ग्रहों की संख्या कितनी है? आठ।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बताएं सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बचपन में आप सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक इसको पढ़ते आ रहे हैं और अभी भी आज तक इसे पढ़ते ही जा रहे हैं। जब तक हम किसी भी फील्ड में सक्सेस नहीं होते तो हमें ऐसे क्वेश्चन पढ़ने पड़ेंगे, अच्छे से डीपली से पढ़ने पड़ेंगे, स्टडी करनी पड़ेगी। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं। तो इसका होगा बृहस्पति, जो इसका सबसे बड़ा ग्रह है। तो इसके कितने ग्रह हैं, उपग्रह कितने हैं, उसके बारे में हम आपको आगे बताने जा रहे हैं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर है बृहस्पति। अगर जो बृहस्पति की बात करें तो इससे 67 ग्रह हैं, उपग्रह क्योंकि जो संख्या है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, विशाल लाल धब्बे वाला ग्रह कौन सा है? तो प्लीज़ वीडियो को पूरी देखें, इसमें से एक या दो क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएंगे, तो स्किप ना करें। विशाल लाल धब्बे वाला ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका भी बृहस्पति है, जो विशाल लाल धब्बे वाला जो ग्रह है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो चमकीला ग्रह है वो कौन सा है? शुक्र है, मंगल है, शनि है, बृहस्पति है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं जो चमकीला ग्रह है। तो इसका राइट आंसर होगा जो शुक्र है वो सबसे चमकीला ग्रह है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कौन सा ऐसा उपग्रह है जिसके सबसे ज्यादा ग्रह हैं, उपग्रह हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो इसका होगा बृहस्पति। तो इसको भी आप अच्छे से देखें, एक या दो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन जरूर बनेंगे। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक भारी ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कौन सा ऐसा ग्रह है जो सबसे भारी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं। तो ये भी बृहस्पति है जो सबसे अधिक भारी ग्रह है। और जो सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। तो इसको भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है और कई बार हम इसे डिस्कस भी कर चुके हैं और आप बचपन से भी इसको पढ़ते आ रहे हैं। सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो यह है गैनीमेडे, जो सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? तो वो है डीमोस। अगर सबसे बड़े ग्रह की बात करें तो वो है गैनीमेडे। तो आप क्वेश्चन को ध्यान से देखें, ऑप्शन को भी ध्यान से देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करते रहें।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर मंडल का लाल ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कौन है ऐसा सौर मंडल का ग्रह जो लाल है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, अगर आपके सहयोग रहा तो आगे भी अच्छी और वीडियो बना के आपको देंगे। सौर मंडल का लाल ग्रह कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो जो मंगल है वो सौर मंडल का लाल ग्रह है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? तो ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आशा करते हैं कि आप जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो सूर्य से सबसे दूर है वो कौन सा ग्रह है? तो ये है वरुण, जो सूर्य से सबसे दूर है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य के सबसे नजदीकी एवं छोटा ग्रह कौन सा है? ऐसा कौन सा ग्रह है वो सूर्य के नजदीक भी है और छोटा भी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को ध्यान से देखें, ध्यान से समझें। किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए स्टडी को अच्छे स्टडी अच्छी करें, डीपली करें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, सूर्य के सबसे नज़दीकी एवं छोटा ग्रह कौन सा है? तो इसका होगा बुध। ये सबसे छोटा ग्रह भी है और सूर्य के सबसे नज़दीक भी है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सबसे निकट, सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह कौन सा है जिसे सांझ का तारा या भोर का तारा भी कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन में से तीन चार क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखें, ऑप्शन को भी ध्यान से देखें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो इसका होगा शुक्र। पृथ्वी का ये सबसे निकट ग्रह है और चमकीला भी है और गर्म भी है और इसे सांझ का तारा और भोर का तारा भी कहा जाता है। तो छः और सात क्वेश्चन यहाँ से आपके बने हैं, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो बुध के उपग्रहों की संख्या कितनी है? देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है और आपकी कितनी तैयारी है। बुध के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो जो बुध के उपग्रह हैं उनकी संख्या कितनी है? जीरो। इसका कोई भी उपग्रह नहीं है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो शुक्र के उपग्रह हैं उनकी संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। शुक्र के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसकी भी जीरो है। जो बुध और शुक्र है इनके कोई भी उपग्रह नहीं है, तो इसको भी याद याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो पृथ्वी के उपग्रह हैं उनकी कितनी संख्या है? तो देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। जो पृथ्वी के उपग्रह है उनकी संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करते रहें। तो पृथ्वी के जो उपग्रह है उनकी संख्या कितनी है? वो एक है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, मंगल के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। बुध और शुक्र के जो उपग्रह हैं उनकी कोई संख्या नहीं है, पृथ्वी की संख्या एक है। अब आप मुझे ये बताओ कि जो मंगल के उपग्रह हैं उनकी कितनी संख्या है? तो उनकी है दो। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहस्पति के उपग्रहों की संख्या कितनी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा 67 जो बृहस्पति के उपग्रहों की संख्या है। तो मैंने आपको पहले बताया कि सबसे अधिक उपग्रहों वाला कौन सा ग्रह है, तो बृहस्पति है, और इसके उपग्रहों की संख्या कितनी है? 67। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, शनि के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो शनि के उपग्रह हैं उनकी संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। शनि के जो उपग्रह हैं वो उनकी संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। तो इसका होगा 62 जो शनि के उपग्रह हैं। अगर बात करें तो शनि का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? तो इसका है टाइटन। इसको भी आप याद रखें, टाइटन। अगर ये सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है, इसे भी आप याद रखें। और ये आकार में बुध के बराबर है, इसे भी आप याद रखें। तो क्वेश्चन को ध्यान से देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, डीपली क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, अच्छे से क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं। तो आपको भी फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक करते रहें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, अरुण के उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। वीडियो को पूरी देखें, कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं होगा और हर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। जो अरुण है वो उनके उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसके है 27। जो अरुण है उसके उपग्रहों की संख्या कितनी है? 27। तो इसे भी आप याद रखें। ये आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। ये अगर आकार की बात करें तो जो अरुण है वो सबसे तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है, ये भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो वरुण है उसके उपग्रहों की संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है।
जो वरुण है इसके उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, प्लीज जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा तेरह और ये हरे रंग का ग्रह है, इसे भी आप याद रखें। अगर एग्जाम में पूछा कि जो वरुण है वो कौन से रंग का है तो वो है हरे रंग का, तो इसको भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, फोबोस और डिमोस किसके दो उपग्रह हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। फोबोस और डिमोस किसके दो उपग्रह हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं प्लीज। फोबोस और डिमोस किसके दो उपग्रह हैं? तो ये है मंगल के। अगर इसके कलर की बात करें तो इसका जो रंग है वो लाल है, रेड है। कौन से? मार्स। जो फोबोस और डिमोस हैं जो उसके उपग्रह हैं वो उसके कौन से हैं? मंगल। इसका कलर कौन सा है? इसका कलर है रेड, तो इसको भी आप याद रखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक चमकीला तारा कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। सबसे अधिक चमकीला तारा कौन सा है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। ये जितने भी क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो आने वाले एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन जरूर बनेंगे। तो वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। तो इसका राइट आंसर होगा जो सबसे अधिक चमकीला तारा है वो कौन सा है? साइरस। अगर मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते रहें, शेयर करते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। आशा करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। तो एक जो भी इस टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ सभी लाइक करते रहें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।